Nikki's Corner में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको लेकर के चल रही हूँ पतंजलि योग ग्राम। ये Haridwar में स्थित है। हम गेट के बाहर आ चुके हैं, लेकिन अपनी गाड़ी से अंदर नहीं जा सकते हैं। अगर आप अपनी गाड़ी से जाते हैं तो वो पार्किंग में लगा दिया जाएगा और वहाँ गाड़ियाँ चलती हैं, इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हैं जो कि बैटरी से चलती हैं, ई रिक्शा। उससे आपको अंदर ले जाया जाएगा। अंदर में कोई भी पेट्रोल की गाड़ी आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। अभी हम जा रहे हैं रिसेप्शन सेंटर। सबसे पहले हम वहीं पे जाएंगे और हमें रूम जो बुकिंग कराई गई है वो हमें मिलेगा और आपका बैग भी चेक किया जाता है यहाँ प्रॉपर, ताकि आप बाहर से कुछ खाने के लिए ना ले जा सकें, क्योंकि जब ट्रीटमेंट होता है तब आपको बाहर का खाना अलाउड नहीं है। हम पहुँच चुके हैं। यहाँ दोपहर हो चुका था, इसलिए हमें सबसे पहले बताया गया कि आप खाना खा लीजिए, उसके बाद आप अपने रूम में जा कर के दो घंटे के लिए रेस्ट कर सकते हैं। ये योग भवन आपने देखा, जहाँ की बारिश में योग करवाया जाता है, वैसे ग्राउंड में करवाया जाता है। चलिए अब हम चलते हैं भोजनालय की ओर। बिल्कुल सामने में भोजनालय है और यहाँ टाइम है साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के एक से डेढ़ बजे तक खाना मिलता है। और सबसे पहले हम यहाँ पे खाना खाएंगे। ये भोजनालय बहुत ही बड़ा है, यहाँ भी तीन से पाँच सौ आदमी आराम से खाना खा सकते हैं। काउंटर भी चार पांच काउंटर लगा हुआ होता है। हर तरह का खाना यहाँ पे है, हर रोग के हिसाब से सबका खाना अलग होगा, एक जैसा किसी का भी खाना नहीं होगा। अब हम चलते हैं टेंट की ओर। तीन महीने के का टाइम लगा था हमें और बुकिंग नहीं मिल रही थी, तब जा कर के टेंट में हमने लिया है। लेकिन टेंट कहने के लिए है, बहुत ही बढ़िया लगा मुझे। आम के बागीचों में इसे बनाया गया है, इसलिए ये स्पेशल है। ये है जाने का रास्ता। नेचुरोपैथी सेंटर बहुत ही खूबसूरत तरीके से लिखा गया है। मौसम भी बहुत ही सुहाना हो रहा है। यहाँ का दिन कुछ इस तरह से निकल जाता है, पता ही नहीं चलता कब सुबह से शाम हो गई। और पूरे दिन हमें ट्रीटमेंट मिलते रहता है और हम चार बजे से जाग जाते हैं। ये देखिए, ये सिक्किम के गवर्नर आए हुए हैं। टेंट हाउस के सामने में निरामयम है, जहाँ की वीआईपी लोगों को ठहराया जाता है। बाबा भी खुद वहीं पे अभी रह रहे हैं। ये है टेंट में जाने का रास्ता। दोनों तरफ से टेंट बना हुआ है। A B C D E F G अलग अलग रो में अलग अलग है। ये हमारा बी एट था। ये देखिए, ये है निरामयम, बिल्कुल अपोजिट साइड में है ये।
यहाँ ट्रीटमेंट, यहाँ का रेट भी ज़्यादा है और ट्रीटमेंट भी इसके अंदर ही हो जाता है, थोड़ा सा स्पेशल है ये। हर तरह कुछ न कुछ नज़ारा, इतना खूबसूरत नज़ारा आपको दिखेगा वहाँ पर, आप देखते रह जाएँगे। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है वहाँ, बहुत ही शांत और साफ़ सुथरा। अब दो घंटे के आराम के बाद अब हम जा रहे हैं ट्रीटमेंट सेंटर। ये जो गाड़ी दिख रही है यहाँ के डॉक्टरों या वैद्य के लिए है, जो कि निरामयम आते हैं अपने सेंटर से। बाकी और दूसरी गाड़ी आपको नहीं दिखेगी, सिर्फ ई रिक्शा ही दिखेगा इसके अंदर में। हम फिर से आ गए हैं भोजनालय की ओर, ये सेंटर पॉइंट है। अब हम यहाँ से फिर से आगे बढ़ेंगे ट्रीटमेंट सेंटर जाने के लिए। यहाँ जो पेमेंट होता है उसके अंदर नेचुरोपैथ की ट्रीटमेंट भी है, खाना पीना रहना सब कुछ है। पर पर्सन दो हज़ार रुपया एक दिन का है यहाँ पे, टेंट हो या कुटिया हो। ये देखिए बहुत ही सुंदर है, बहुत ही साफ़ सुथरा। माली काम करते रहता है, रोज़ सफाई होता है। पाँच बजे से योगा होता है साढ़े सात बजे तक। साढ़े सात बजे के बाद आपको कुछ न कुछ ट्रीटमेंट के लिए जाना पड़ता है और साढ़े ग्यारह बजे के बाद आप खाना खाते हैं। बारह साढ़े बारह बजे आप फ्री होकर के थोड़ा सा रेस्ट करेंगे दो घंटे के लिए। तीन बजे से फिर से आपको ट्रीटमेंट के लिए जाना पड़ता है, यानी कि सुबह से शाम आपको कुछ न कुछ ट्रीटमेंट के लिए कहीं ना कहीं जाना आना पड़ता है। दोनों टाइम योगा होता है, सुबह में भी और शाम में भी, आपके बीमारी के अनुसार। अगर आपको मोटापा है तो मोटापा का अलग ग्रुप होगा, अर्थराइटिस है तो उसका अलग ग्रुप होगा। इस तरह से हर एक बीमारियों का अलग अलग ग्रुप होता है, वहाँ पे आप जा कर के योगा कर सकते हैं शाम में। ये देखिए अब हम पहुँचने वाले हैं। ये जो राइट साइड में बिल्डिंग है ये है नेचुरोपैथ। ये सिर्फ महिलाओं के लिए है, पुरुषों के लिए अलग बनाया हुआ है बाएं साइड में। ये बहुत ही बड़ी बिल्डिंग है और काफ़ी स्पेसियस है। ये जो देख रहे हैं सामने में न्यू बिल्डिंग है, लेफ्ट साइड में ओल्ड बिल्डिंग है, ये पुरानी बिल्डिंग है।
Yog ग्राम में लगभग पंद्रह से बीस सालों से उपचार किया जा रहा है। यहाँ पे धीरे धीरे लोगों के रहने की व्यवस्था बढ़ाई जा रही है क्योंकि लोग बुकिंग, लोगों को बुकिंग नहीं मिल रही है। यहाँ दो तीन महीने वेट करना पड़ रहा है, इसलिए टेंट बनाया गया था। और सभी को एक बार ज़रूर आना चाहिए अपनी बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए। कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी एक बार ज़रूर आना चाहिए सात दिन के लिए। ये यहाँ के स्टाफ के लिए कुटिया है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thanks for.